Hello friends, welcome to my YouTube channel Genius Study 2.0 पर। दोस्तों आज की इस वीडियो हम SSC GD परीक्षा 2023 में जो होने वाली है उसके लिए मैं gk gs के मोस्ट इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए ओनली 32 लेकर आया हूं, जो आप सभी के एग्जाम के लिए काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, तो आप लोग इस वीडियो को दोस्तों अंत तक देखिएगा और इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते हैं, वीडियो को लाइक करते हैं और आप लोग अपना कमेंट में बत करके मुझे बताते हैं कि आपके इतने प्रश्न आंसर सही हुए, तो मैं आपको अपना व्हाट्सएप नंबर दूंगा जिसके माध्यम से आपको मैं पीडीएफ देता रहूंगा बिल्कुल फ्री में। तो आप लोगों का काम है कि वीडियो को पूरा देखिए, उसके बाद लाइक करिए और लाइक करने के बाद एक कमेंट करिएगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको WhatsApp Group का नंबर इसी वीडियो में दे दूंगा, कहीं पर भी मैं दे सकता हूं। आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आप इस वीडियो को अंत में देखेंगे लास्ट में, तो मैं बता दूंगा कि आपको WhatsApp Group का लिंक कहां पर मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर पूछा गया है, चलिए बताएंगे कि सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार संविधान की किस अनुसूची में है। दोस्तों क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट लाया हूं, तो चलिए राइट आंसर बताइएगा। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि सरकारों द्वारा शुल्क एवं कर लगाने का अधिकार जो संविधान की फ्रेंड्स सातवीं अनुसूची में है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number B. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर टू है कि निम्न में से कौन समवर्ती सूची का विषय नहीं है। तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा लोक स्वास्थ्य। लोक स्वास्थ्य जो है ये फ्रेंड्स समवर्ती सूची का विषय नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तीन है कि भारत में कब पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ में। उन्नीस सौ बासठ में भारत में पहली बार राष्ट्रीय आपातकाल घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध किससे है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भाषाओं के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि भारत की मुख्य भाषा को किस अनुसूची में शामिल किया गया था। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि भारत की मुख्य भाषा को किस अनुसूची में शामिल किया गया है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आठवीं अनुसूची में। तो इस प्रश्न का friends option A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि दक्षिण अमेरिका में घास के मैदान को किस नाम से जाना जाता है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा पंपास के नाम से। दक्षिण अमेरिका में घास के मैदान को जो फ्रेंड्स है पंपास के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर सेवन की राजा सांसी अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर स्थित है। काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स राजा सांसी अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा जो फ्रेंड्स है ये अमृतसर में स्थित है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A Amritsar. Next question बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर आठ है कि दाभोलिम अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पर स्थित है।
तो मेरे प्यारे दोस्तों दाबोलियम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो फ्रेंड्स है ये स्थित है यानी कि गोवा में। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number B Goa. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नाइन है कि पूर्व का बोस्टन किसे कहा जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स पूर्व का बोस्टन किसे कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा अहमदाबाद को। तो इस प्रश्न का friends option C right answer हो जाएगा अहमदाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन है कि सुपरनोवा क्या है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा सुपरनोवा जो फ्रेंड्स है एक विस्फोटी तारा है। तो इस प्रश्न का friends option A right answer हो जाएगा, सुपरनोवा जो फ्रेंड्स है एक विस्फोटी तारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि मिड डेस्क किस देश का शेयर मूल्य सूचकांक है। चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर बताएंगे। मैं क्वेश्चन वही आपके एग्जाम के लिए लाता हूं जो आपके एग्जाम में आने के हंड्रेड परसेंट संभावना रहती है, लेकिन अगर आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे फिर बोलेंगे कि सर आपका पढ़ाई एग्जाम में नहीं आया, तो मेरी कोई गारंटी नहीं। अगर आप मेरी पूरी वीडियो को फुल देखते हैं लास्ट तक और अपना स्कोर जरूर बताते हैं तो मुझे पता चलता रहेगा कि आपकी तैयारी कैसी है। तो अपना स्कोर जरूर बताया करिए ज़्यादा से ज़्यादा हर एक वीडियो के लास्ट में। तो मिड डेस्क किस देश का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा यानी कि ऑप्शन नंबर ए जर्मनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन बारह की मानव शरीर में वसा का निष्कासन किसके माध्यम से होता है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा गुर्दा के माध्यम से। मानव शरीर में वसा का निष्कासन जो फ्रेंड्स है वो गुर्दा के माध्यम से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन तेरह की संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला वर्ष किस वर्ष घोषित किया गया है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर। इस प्रश्न का फ्रेंड्स बी राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पचहत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर चौदह की नासडैक किस देश का शेयर मूल्य सूचकांक है? यह भी क्वेश्चन काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि नासडैक ये किस देश का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो यूएस का, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछा गया है कि डो जोन्स कहाँ का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि न्यूयॉर्क का। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सोलह की घाना का पुराना नाम क्या है? तो मेरे प्यारे दोस्तों घाना का पुराना नाम है गोल्ड कोस्ट। तो इस प्रश्न का फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा option number D Gold Coast. Next question बताइएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन सत्रह की भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन है? तो मेरे प्यारे दोस्तों भारत के प्रथम फील्ड मार्शल थे एस एच एफ जे मोनिकॉस। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ध्यान से देख लीजिएगा फ्रेंड्स, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर अठारह की धनिया का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो मेरे प्यारे दोस्तों धनिया का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो है फ्रेंड्स राजस्थान। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C Rajasthan. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि शिवाजी किस मराठा संत के शिष्य थे?
तो फ्रेंड्स शिवाजी जो थे ये रामदास मराठा संत के शिष्य थे। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C Ramdas. Next question बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की, तो मिबटेल जो फ्रेंड्स है कहाँ का शेयर मूल्य सूचकांक है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा इटली का। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इटली का। दोस्तों इस वीडियो में काफी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई ना क्वेश्चन आप ही एग्जाम में जरूर पूछे जा सकते हैं, तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे कि राजीव गांधी की समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है। चलिए सभी फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि राजीव गांधी की समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है। फटाफट से आप लोग कमेंट करके आंसर बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 22 है कि हिंदी भाषा के बाद भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली दूसरी भाषा कौन सी है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का, यानी कि option number C Bangla. Option number C right answer हो जाएगा बांग्ला। और दोस्तों ये रहा हमारा WhatsApp Group नंबर आप सभी के स्क्रीन पर, जो ध्यान से देख लीजिएगा, मैं बोल देता हूँ nine eight nine seven six one nine four three seven. इस नंबर पर आप मुझे मैसेज करेंगे, मैं आपको हंड्रेड परसेंट फ्री में पीडीएफ दूंगा। बिल्कुल जो भी मैं वीडियो डालता हूं उन सभी का पीडीएफ आपको इस ग्रुप पर मिल जाएगा, लेकिन पीडीएफ तभी मिलेगा जब आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और लास्ट में अपना कमेंट करके मुझे बताएंगे कि वीडियो कैसी लगी, आपका स्कोर कितना रहा, तभी मैं आपको फ्री में पीडीएफ दूंगा। ठीक है, लोग पैसे देकर आपको पैसे लूटते हैं लेकिन आपको पीडीएफ क्वालिटी का नहीं देते हैं, लेकिन मेरा पीडीएफ एक बार पढ़िएगा फिर बताइएगा। ठीक है, तो चलिए बताएंगे क्वेश्चन नंबर 23 कि भारत में गुट निरपेक्ष आंदोलन शुरू कब किया गया था? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ में। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 24 है कि राष्ट्रीय विकास परिषद का पहला अध्यक्ष कौन था? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय विकास परिषद का पहला अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू, यानी कि option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 25 है कि गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है। चलिए सभी फ्रेंड्स इस प्रश्न का भी राइट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। मैं काफी सिंपल क्वेश्चन आप सभी से पूछ रहा हूं कि गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या है। चलिए फटाफट से राइट आंसर कमेंट बॉक्स में आना चाहिए। इस प्रश्न का राइट आंसर किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए और सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि हर एक जितने भी पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं इस प्रश्न का राइट आंसर जरूर बताएंगे। ठीक है, चलिए इससे हमें पता भी चलेगा कि आप मेरी वीडियो लास्ट तक देखा है कि नहीं देखा है। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो इस प्रश्न का कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताएंगे। और अब लास्ट में मैं बता दूंगा कि आपको WhatsApp Group का लिंक कहां पर मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स क्वेश्चन 26 है कि पोन्स, सेरिबेलम और मेडुला किस मस्तिष्क का हिस्सा है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा पोन्स, सेरिबेलम और मेडुला जो फ्रेंड्स है ये पूर्ववर्ती मस्तिष्क का हिस्सा है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा option number C. Next question बताएगा फ्रेंड्स क्वेश्चन 27 है कि कुल पशुओं की संख्या की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है?
तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा दूसरा स्थान है। कुल पशुओं की संख्या की दृष्टि से विश्व में भारत का जो फ्रेंड्स है वो दूसरा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 28 है कि गीता महात्म्यम ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा जसवंत सिंह ने। किसने की थी? जसवंत सिंह ने। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 29 है कि कोलक होज का संबंध किस प्रकार की कृषि से है? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सामूहिक कृषि से। किससे? सामूहिक कृषि से। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 30 है कि विश्व में सबसे अधिक सड़कों का जाल किस देश में है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा कि विश्व में सबसे अधिक सड़कों का जाल जो फ्रेंड्स है संयुक्त राज्य अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताएंगे फ्रेंड्स, क्वेश्चन 31 है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? तो फ्रेंड्स राइट आंसर हो जाएगा पार्लियामेंट के पास, यानी कि संसद के पास। और दोस्तों ये रहा इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। चलिए बताएगा कि सबसे पहला राज्य कौन सा है जहां पंचायती राज की स्थापना सर्वप्रथम हुई थी। चलिए सभी फ्रेंड्स राइट आंसर इस प्रश्न का कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहला राज्य कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान, जहां पर पंचायती राज की स्थापना सर्वप्रथम हुई थी। दोस्तों आपके इन 32 प्रश्नों में से कितने राइट आंसर हुए मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और दोस्तों WhatsApp Group का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पर आपको एक लिंक मिलेगा जहां पर लिखा होगा Join करें WhatsApp Group, उस पर क्लिक करिए और हमारे WhatsApp Group से जुड़ जाइए। वहां आपको सुबह शाम डेली फ्री में पीडीएफ दिया जाएगा हर एक क्लास का। लेकिन इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको वीडियो को फुल देखना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना होगा और आप एक प्यारा सा कमेंट करना होगा कि आपके इतने प्रश्न राइट आंसर हुए हैं। अगर आप इतना काम करते हैं तो आपको डेली हर एक पीडीएफ मिलता रहेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।